हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में देखेंगे हम लोग Conjunction के बारे में। Conjunction and और but का प्रयोग इस वीडियो में देखेंगे। ये जो टॉपिक लिया गया है excellent general English class 9th के बुक से लिया गया है। तो चलिए पहले देखते हैं And के बारे में। ठीक है, And का मतलब होता है और। तो इसको हम लोग दो तरह से सेंटेंस में यूज करते हैं। एक, जब दो वाक्यों में कर्ता कॉमन हो, यानी जब दो सेंटेंस में आपका सब्जेक्ट समान होता है तब उसको कैसे आप सेंटेंस को जोड़ते हैं। और दूसरा इसमें दिया गया है जब दो वाक्यों में कर्ता कॉमन न हो, यानी कि जब दो सेंटेंस में मेरा सब्जेक्ट कॉमन नहीं होगा तो उस वाक्य को कैसे जोड़ेंगे। तो चलिए इसको ध्यान से पहले समझते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे लिखा है पहले And का अर्थ और, And का मतलब होता है और, आल्सो या इन एडिशन टू होता है। And का प्रयोग हम दो या दो से अधिक शब्दों या वाक्यों को जोड़ने के लिए करते हैं। ठीक है, तो चलिए पहले देखते हैं। पहला ए में दिया है जब दो वाक्यों में कर्ता कॉमन हो, यानी जब दो आपको सेंटेंस अलग-अलग दिया रहेगा उसमें कर्ता कॉमन रहेगा तो कैसे लगाएंगे, उसको प्रक्रिया को पहले पढ़ लेते हैं। दूसरे वाक्यों के कर्ता अर्थात कॉमन भाग को हटाकर इसके स्थान पर And लिखकर दूसरे वाक्य के शेष भाग को ज्यों का त्यों लिख दिया जाता है। मतलब कि आपको दो सेंटेंस दिया रहेगा कहीं, अगर उसको एक सेंटेंस में बनाना होगा तो आप and conjunction का प्रयोग करके कैसे बनाएंगे, इसी बात को ये कह रहा है। तो पहले इसको पैटर्न को देख लेते हैं कैसा इसको रूल है वो। देखिए, कॉमन सब्जेक्ट प्लस प्रथम भिन्न शब्द, यानी प्रथम जो अलग शब्द रहेगा वो लिखेंगे यहाँ पे। उसके बाद And प्लस द्वितीय भिन्न शब्द, यानी जो दूसरा भिन्न शब्द रहेगा मेरा वो लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया, उदाहरण के माध्यम से समझाया है आपको। I teach John, दूसरा एग्जाम्पल आपका है I teach Mary. तो यहाँ पे है मैं जॉन को पढ़ाता हूँ, यहाँ पे है आपका मैं मैरी को पढ़ाता हूँ, यानी कि दोनों जो पढ़ाने का काम कर रहा है मैं ही कर रहा हूँ। ठीक है, तो दो सेंटेंस भले ही अलग-अलग है, लेकिन इसको आपको and conjunction जोड़ करके एक को करना, एक में करना है। तो यहाँ पे जो पैटर्न आपका इसको समझ लीजिए ध्यान से पहले। यहाँ पे लिखा है कॉमन सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट मतलब होता है हम लोगों का कर्ता। तो यहाँ पे देखिए टीच भी आपका कॉमन है। ठीक है, तो यदि आपका वर्ब भी कॉमन रहेगा तो उसको भी आपको ले लेना है। ठीक, तो यहाँ पे दिया गया कॉमन सब्जेक्ट, यानी कॉमन सब्जेक्ट आपका I teach, क्योंकि मैं दोनों तो काम पढ़ाने का ही कर रहे हैं। ठीक है, मैं जॉन को भी पढ़ाता हूँ, मैं मैरी को भी पढ़ाता हूँ। तो यहाँ पे कॉमन सब्जेक्ट क्या है आपका है आई, उसके बाद टीच को भी आपको ले लेना है। I teach John, जो प्रथम भिन्न शब्द ये बचा मेरा, क्योंकि दोनों में तो कॉमन I teach है, तो प्रथम भिन्न शब्द में ये है, दूसरा वाक्य में भिन्न शब्द ये है, अलग-अलग शब्द। तो I teach John, उसके बाद And कर देंगे, उसके बाद मैरी। ठीक है, तो आपका हो जाएगा कि मैं जॉन एंड मैरी को पढ़ाता हूँ। ठीक है, तो आप लोग इसको अच्छे से समझ चुके होंगे, क्योंकि दोनों वाक्य में यहाँ पे कॉमन था तो इसको नहीं लिखेंगे, इसके स्थान पर क्या लिख देंगे, And लिख देंगे। उसके बाद जो बाकी बचा शेष इसको लिख दिए हैं। यहाँ पे देखिए कुछ समझाया है, इसको भी समझ लेते हैं।
उक्त दोनों वाक्यों में, यानी ऊपर दोनों वाक्यों में I teach common है, अतः दूसरे वाक्य के I teach को हटाकर उसके स्थान पर एंड लगाकर लिख दिया गया, वह दूसरे वाक्य के शेष भाग को ज्यों का त्यों लिख दिया गया है। यहाँ पे देख रहे हैं ना, I teach John, I teach Mary, यानी I teach common था मेरा तो I teach लिख दिए। उसके बाद प्रथम भिन्न शब्द जॉन हो गया, अब इसके स्थान पर बोला है एंड तो एंड लगा दिया हमने, और हम मैरी बचा तो मैरी लिख दिए। ठीक है, अब देखिए और एग्जाम्पल के माध्यम से समझ लेते हैं। देखिए इसमें पहला एग्जाम्पल दिया हुआ है, he came to me, he gave me a letter, यानी कि इसका हिंदी निकालेंगे आप, ही केम टू मी यानी वह मेरे पास आया, यहाँ पे पास्ट इंडिफिनिट का सेंटेंस है ये, he gave me a letter, ठीक है, यानी कि उसने मुझे एक पत्र दिया, गेव मतलब देना होता है, ए लेटर यानी एक पत्र। तो इस वाक्य को आपको and conjunction से जोड़ना है, तो आप कैसे जोड़ेंगे देखिए, पहले देखेंगे आप लोग कि सब्जेक्ट दोनों में कॉमन है कि नहीं है, क्योंकि अभी तो हम लोग पैटर्न पढ़ रहे हैं पहला वाला जो कि दो वाक्यों में कर्ता कॉमन हो, यानी कि एक ही कर्ता हो। ठीक है, यानी ही केम टू मी यानी वह मेरे पास आया, और उसके बाद he gave me a letter, उसने मुझे एक पत्र दिया। ठीक है, यानी दोनों में ही कॉमन है आपका, तो ही लिख देंगे हम लोग यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे देखिए वर्ब अलग अलग है, केम यहाँ पे है, गेव यहाँ पे है, केम मतलब आना, गेव मतलब देना यानी दिया। तो यहाँ पे क्या करेंगे, तो सब्जेक्ट कॉमन पर लिखेंगे, सब्जेक्ट कॉमन लिख दिया मैंने, ही हो गया। उसके बाद जो प्रथम भिन्न शब्द मेरा है क्या है, ये वाक्य जो हम लोगों का जो बचा इसमें शेष उसको लिखेंगे ही लिखेंगे, ही केम टू मी यानी वह मेरे पास आया। उसके बाद क्या करेंगे, ये जो ही है इसको नहीं लिखेंगे, इसके स्थान पर क्या लिखेंगे, एंड लिख देंगे, यानी क्योंकि हम लोग जोड़ रहे हैं एंड से, तो जो कॉमन आपको तो हो गया यहाँ पे लिख ही दिए, तो क्या करेंगे एंड लिख दिए यहाँ पे। उसके बाद जो बचा, जो दूसरा में भिन्न शब्द बचा गेव मी अ लेटर, तो इसको आपको ज्यों का त्यों लिख देना है, गेव मी अ लेटर। तो आपका पूरा हिंदी वाक्य इसका क्या हो जाएगा, he came to me and gave me a letter, वह मेरे पास आया और मुझे एक पत्र दिया। ठीक है, तो ये एंड का प्रयोग करके आप लोग वाक्य को जोड़ दिए। दूसरा एग्जाम्पल और समझिए, Rashi is intelligent, Rashi is intelligent, she is hard working, वह मेहनती मतलब है, ठीक ना, कठिन मेहनती कर, कठिन परिश्रम करती है। तो यहाँ पे इसका देखिए दोनों में सब्जेक्ट एक ही आपका है, क्योंकि रसी के लिए सी आया है, क्योंकि बताया गया है कि रसी इज इंटेलिजेंट, रसी एक क्या है, बुद्धिमान है, रसी बुद्धिमान है और वह मेहनती भी है, मतलब कठिन मेहनत करती है ना, वह मेहनती भी है, हार्ड वर्किंग यानी कठिन मेहनत करती है। तो सी जो लगाया गया है रसी के लिए ही आया है, तो सब्जेक्ट मेरा एक ही होगा, कॉमन होगा, तो रसी पहले लिखेंगे रसी, उसके बाद इज भी कॉमन आपका है यहाँ पे दोनों में, तो इज लिख देंगे रसी इज. और जो हम लोगों का पहला सेंटेंस था उसमें बचा क्या, इंटेलिजेंट, तो इसको तो आप लोग पूरा लिख ही देंगे, रसी इज इंटेलिजेंट. उसके बाद सी इज नहीं लिखेंगे क्योंकि हम लोग यहाँ पे कॉमन ले लिए हैं, क्योंकि रसी के लिए आया है आपका सी और इज आपका यहाँ पे लिख दिए हैं। तो यहाँ पे क्या करेंगे, एंड लगा देंगे और बाकी भिन्न शब्द क्या बचा मेरा, हार्ड वर्किंग, तो यहाँ पे हार्ड वर्किंग लिख देंगे। ठीक है, तो Rasi is intelligent and hard working, ये आवक आपका एंड लगाकर सेंटेंस बन गया। तो चलिए अब दूसरा जो पैटर्न है एंड का उसको देख लेते हैं। दूसरा क्या है आपका, जब दो वाक्यों में कर्ता कॉमन ना हो, यानी जब दो सेंटेंस में मेरा जो सब्जेक्ट रहेगा वो अलग-अलग रहेगा। तो इसको ध्यान से पढ़ते हैं। जब दो वाक्यों में कर्ता कॉमन नहीं होता है तो ऐसी स्थिति में वाक्य का बाकी भाग कॉमन होता है। इस प्रकार के वाक्यों को हम निम्न प्रकार से जोड़ते हैं। इसका कहने का मतलब ये है कि जब दो गो वाक्य आपको जोड़ने के लिए एंड से आएगा, ठीक है, तो आपका जो सब्जेक्ट होगा कॉमन नहीं होगा, लेकिन जो बाकी का शेष भाग होगा वो कॉमन होता है, ये फिक्स है। ठीक है, तो देखिए इसका प्रक्रिया क्या है। दोनों भिन्न कर्ताओं को एंड से जोड़कर दोनों वाक्यों के कॉमन भाग को एक दूसरे कर्ता के अंत में लिख देते हैं। ठीक है, इसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा तभी आपको अच्छे समझ में आएगा। यानी जब दो भिन्न भिन्न कर्ता रहेगा आपका तो उसको एंड से जोड़ेंगे, उसके बाद दोनों जो वाक्य के कॉमन भाग रहेगा, ठीक ना, दूसरे कर्ता के अंत में लिख कर देते हैं। यहाँ पे पैटर्न समझेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए पैटर्न, इसका रूल क्या है, सब्जेक्ट फर्स्ट, एंड लगाएंगे तुरंत, सब्जेक्ट सेकेंड। जब दोनों अलग अलग रहेगा आपका सब्जेक्ट तो एंड लगा देंगे बीच में, प्लस कॉमन भाग, जो आपका कॉमन बचेगा उसको कॉमन लिख देना है, एक ही लिखना है केवल। यहाँ पे उदाहरण के माध्यम से समझाया है, देखिए Ram went to Kanpur, Sita went to Kanpur. Ram Kanpur गया, ठीक है, राम कहाँ गया, कानपुर गया, ये भी आपका पास्ट का है, past indefinite tense. Sita went to Kanpur, Sita Kanpur गई, मतलब दोनों लोग तो कानपुर जाने का काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे सब्जेक्ट राम है, यहाँ पे सीता है, सब्जेक्ट मेरा अलग अलग है, यानी दो सेंटेंस तो है यहाँ पे, क्योंकि देखिए पहला जो सेंटेंस है यहाँ तक है, फुल स्टॉप लगाया गया है यहाँ पे, ये एक सेंटेंस हो गया और एक ये आपका ये सेंटेंस हो गया। तो इसमें मेरा सब्जेक्ट क्या है, सीता, इसमें है राम, और बाकी शेष भाग went to Kanpur, went to Kanpur, ये क्या है, कॉमन है। तो इसको आप लोग कैसे समझेंगे, देखिए राम लिखेंगे पहला सब्जेक्ट, उसके बाद एंड लिखेंगे, उसके बाद सीता लिख दिए, राम एंड सीता, बाकी तो मेरा ये कॉमन है तो इसको कॉमन लिख दिया यहाँ पे। तो सीता वो बात क्या लिखेंगे, जो दूसरा मेरा सब्जेक्ट क्या है सीता, उसके बाद वेंट टू कानपुर, यानी कहने का मतलब जो ये वाक्य पूरा क्या हो जाएगा, राम और सीता कानपुर गए। ठीक है, तो एंड का प्रयोग करके हमने इसको समझा इस तरह से। तो आइए समझते हैं और आगे देखते हैं। देखिए यहाँ पे दिया गया है उक्त दोनों वाक्यों में, यानी ऊपर दोनों वाक्य में वेंट टू कानपुर कॉमन है, मतलब कि यहाँ पे जो दो सेंटेंस देखें हम लोग ना, दो सेंटेंस कौन कौन, Ram went to Kanpur, Sita went to Kanpur, तो दोनों में क्या था आपका, वेंट टू कानपुर कॉमन है, यानी एक ही चीज़ है, ठीक है। अतः इसे दूसरे वाक्य को कर्ता के बाद ज्यों का त्यों ही रहने दिया गया है तथा दोनों भिन्न भिन्न कर्ताओं के बीच में एंड का प्रयोग कर दिया गया है। जैसे एक और एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है, इसको भी समझना पड़ेगा ध्यान से आपको, तभी कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। देखिए Gaurav is a good boy, ठीक है, यहाँ तक एक सेंटेंस है, क्योंकि यहाँ पे जहाँ फुल स्टॉप लग जाता है वो आपका एक सेंटेंस माना जाता है। दूसरा सेंटेंस आपका है Ravi is a good boy, ठीक है, रवि एक अच्छा लड़का है और गौरव एक अच्छा लड़का है, ठीक। तो दोनों सेंटेंस यहाँ पे दे दिया गया अलग अलग, इसको आपको जोड़ना है तो इसमें भी ध्यान समझना पड़ेगा आपको। तो देखिए दोनों में सब्जेक्ट मेरा अलग अलग है, तो गौरव लिखेंगे पहले, गौरव, उसके बाद एंड, गौरव एंड रवि, उसके बाद आर करेंगे यहाँ पे, ठीक, और उसके बाद गुड बॉयज़। तो यहाँ पे देखिए समझने वाला बात ये है कि यहाँ पे Gaurav is a good boy दिया है, यहाँ पे Ravi is a good boy दिया गया है, यानी दोनों में हेल्पिंग वर्ब is दिया गया है, लेकिन यहाँ पे जब एंड से जोड़ रहे हैं तो आर कर दे रहे हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है देखिए, क्योंकि दोनों सब्जेक्ट अलग अलग मेरा है, तो गौरव एंड रवि, यानी दोनों जब अलग अलग मिलकर मतलब उसको जोड़ेंगे आप तो बहुवचन बन जा रहा है वहाँ पे, ठीक है। तो गौरव एंड रवि, अब उसके बाद हेल्पिंग वर्ब मेरा इज नहीं रहेगा क्योंकि बहुवचन में हम लोग आर लगाते हैं, तो क्या हो गया are, Gaurav and Ravi are good boys. जब ये बॉय आपका कॉम्प्लीमेंट है, इसको भी आप लोग को प्लूरल बना देना है, यानी बहुवचन बना देना है, तो बॉय में एस कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए नोट में समझाया भी है आपको, अच्छे से समझ में आ जाएगा। और जब दो कर्ताओं को एंड से जोड़ा जाता है, ठीक है, जब दो कर्ताओं को एंड से जोड़ा जाता है तो ऐसी स्थिति में क्रिया बहुवचन में प्रयुक्त होती है। तो क्रिया यहाँ पे आर बहुवचन प्रयुक्त हुआ ही है, तथा कॉम्प्लीमेंट भी बहुवचन में ही होगा। जो पूरक हम लोगों का होता है ना बॉय, क्या पूरा कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है, वो भी आपका बहुवचन में यहाँ पे बॉयज़ किया गया है। इसलिए यहाँ पर दोनों वाक्यों में क्रिया इज के कॉमन होने पर भी आर तथा बॉय के स्थान पर बॉयज़ का प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं और एग्जाम्पल उदाहरण के माध्यम से समझ लेते हैं थोड़ा सा कुछ इसको भी। He is very weak, I am very weak, मतलब वह बहुत कमज़ोर है, ठीक है, मैं बहुत, मैं बहुत कमज़ोर हूँ, मतलब वह भी बहुत कमज़ोर है, अब मैं भी बहुत कमज़ोर हूँ। तो यहाँ भी आपका सब्जेक्ट दोनों अलग अलग है, यहाँ पे ही है और यहाँ पे आई है। तो इसको आप कैसे लगाएंगे, सब्जेक्ट पहले कॉमन है उसको क्या करें, मतलब सॉरी जो सब्जेक्ट आपका कॉमन इसमें नहीं है तो पहले आप पहला सब्जेक्ट लिखेंगे ही, उसके बाद एंड लगाएंगे और उसके बाद दूसरा सब्जेक्ट है आई, बाकी शेष भाग तो मेरा कॉमन ही है। अब देखिए यहाँ पे ही हो गया, यहाँ पे आई हो गया, तो दो लोग हो गए, तो दो लोग यानी कि बहुवचन में आ गया, यानी प्लूरल में आ गया, तो क्या लगाएंगे हम लोग, आर लगाएंगे। तो he and I very weak, यानी कि वह और मैं बहुत कमज़ोर हैं, ठीक है, यानी कि वह भी कमज़ोर है और मैं भी कमज़ोर हूँ, तो दोनों लोग को एंड लगाकर जोड़ दिया हम लोग। यहाँ पे देखिए नोट में कुछ समझाया और आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात, जब एक वाक्य में तीनों पर्सन दिए हुए हों तो ऐसी स्थिति में पर्सन का क्रम निम्न प्रकार से होता है। देखिए second person plus third person plus first person, यानी 231। आपको 231 को याद कर लीजिए। 231 का मतलब दो का मतलब सेकेंड पर्सन, तीन का मतलब थर्ड पर्सन और फर्स्ट का मतलब फर्स्ट पर्सन पहला का, ठीक है। तो इसको समझिए। देखिए यहाँ पे दिया गया है इनकरेक्ट एक सेंटेंस लिखा गया है, I and he are very weak, मैं और वह बहुत कमज़ोर हैं। मतलब कहने का यहाँ पे गलती इसको क्यों दिया दिया गया है, यहाँ पे समझिए। उक्त वाक्यों का क्रम संभव नहीं है, मतलब ये जो क्रम है इसका संभव नहीं, ऊपर जो वाक्य है आपका इसका क्रम संभव नहीं है, क्योंकि हमको 231 के अनुसार चलना है, न कि यहाँ पे दे दिया है फर्स्ट पर्सन और थर्ड पर्सन, तो यहाँ पे इसलिए गलती हो गया है। तो यहाँ पे देखिए, तो इसका करेक्ट आपका क्या होना चाहिए, पहले ही होना चाहिए तब आई होना चाहिए, क्योंकि 231 यानी कि सेकेंड पर्सन पहले होना चाहिए, फिर थर्ड पर्सन, फिर फर्स्ट पर्सन। तो यहाँ पे तो सेकेंड पर्सन नहीं है, तो क्या होगा, होना चाहिए मेरा दो को पर्सन दिया गया, थर्ड पर्सन और फर्स्ट पर्सन का दिया है आपका, तो पहले आपको थर्ड पर्सन को लिखना पड़ेगा, उसके बाद फर्स्ट पर्सन को लिखना पड़ेगा। और यदि तीनों दिया है तो तीनों को पहले यू लिखेंगे, फिर ही लिखेंगे, फिर आई लिखेंगे, बात ये वही है। यदि दो है तो, तो भी आप इस क्रम से इधर से ही चलेंगे आप, ठीक है, मतलब 231 की तरफ से ही चलेंगे, आपको चलना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे और समझाया एग्जाम्पल के माध्यम से। पहले में दिया है you are calling me, he is calling me, यानी कि तुम मुझे बुला रहे हो, वह मुझे बुला रहा है। तो जब देखिए दो वाक्यों में जब सब्जेक्ट मेरा अलग अलग रहता है ना, तो जो बाकी शेष भाग कॉमन ही होता है। देखिए इसमें सब्जेक्ट आपका अलग है ही यू, और इसमें ही अलग है, लेकिन बाकी जो शेष भाग है इसमें कॉमन है, ठीक है, ये भी क्या है, कॉमन है, ठीक ना। तो यहाँ पे आर कॉमन नहीं है, यहाँ पे आर हो गया, यहाँ पे इज हो गया है, ठीक है। तो देखिए सब्जेक्ट का आपका क्या है, यहाँ पे अलग अलग है, तो यू हो जाएगा, यू के बाद तुरंत एंड लगाना है, जब अलग अलग रहेगा तो एंड लग जाएगा, उसके बाद ही लगा देंगे। अब बाकी जो कॉमन है आपका उसको आप लोग लिख देंगे। तो देखिए यू पहले लिखा गया, एंड ही हो गया, उसके बाद ये तो बहुवचन बन ही गया ना, तो क्या लिखेंगे हम लोग, आर लगाएंगे। ये नहीं कि आप इसको देख कर लगा रहे हैं, आपका ये बहुवचन बन गया मतलब दो हो गया, तो इसलिए आर लग रहा है यहाँ पे। Are calling me, calling me दोनों में कॉमन है, तो इसको आप मतलब लिख देंगे इसमें एक ही।
दूसरा एग्जाम्पल आपका है शी हैज़ अ पेन, यानी उसके पास एक कलम है। You have a pen, तुम्हारे पास एक कलम है। तो देखिए इसमें भी सब्जेक्ट अलग अलग है, दो गो वाक्य मेरा है इसमें, तो इसमें मेरा सब्जेक्ट क्या है, पहले में सी, दूसरा में यू, ठीक है। तो दोनों को एंड से जोड़ना है, हम लोगों को वाक्य को एक बनाना है, तो you and सी कर देंगे, you and सी। तो यहाँ पे बहुवचन हो गया ना, प्लूरल बन गया मेरा, तो यहाँ पे हैज़ नहीं होगा, क्या होगा, हैव होगा, ठीक। तो you and she have pens, यानी तुम और वह कलम रखते हैं, ठीक है। तो ये था एंड का प्रयोग। अब आइए देखते हैं बट के बारे में। बट का मतलब होता है लेकिन, किंतु, परंतु, फिर भी, ठीक है। तो आइए इसको समझते हैं ध्यान से, छोटा टॉपिक ये भी है। बट, बट का अर्थ किंतु, लेकिन या फिर भी होता है। यह पूर्वोक्त कथन से विरोधाभास, ठीक है, दर्शाता है, अर्थात स्थिति के विपरीत परिणाम होने पर सिचुएशन बट कंसिक्वेंस का प्रयोग होता है। जैसे इसको समझना पड़ेगा एग्जाम्पल के माध्यम से आपको, तभी क्लियर होगा। देखिए पहला एग्जाम्पल दिया गया he is rich, he is miser. पहले सेंटेंस में दिया गया he is rich, यानी वह धनवान है, यानी वह अमीर है। दूसरा सेंटेंस है he is माइजर, यानी वह कंजूस है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे समझाया है आपको, यहाँ स्थिति बोधक वाक्य मतलब जो इसका सिचुएशन है, ही इज़ रिच है, तथा दूसरा वाक्य ही इज़ माइजर परिणाम बोधक है तथा पूर्वोक्त वाक्य से विरोधाभास दर्शाता है, ठीक है, विरोधाभास दर्शाता है। अतः वाक्य बनेगा आपका ही इज़ रिच, उसके बाद बट माइजर, ठीक है। देखिए क्योंकि एक ही व्यक्ति के बारे में कहा जा रहा है, वह अमीर है, वह कंजूस है, तो आपको ही एक ही लिखेंगे यहाँ पे, जब एंड मतलब सॉरी but conjunction जोड़ेंगे यहाँ पे आपको ना, तो ही इज बट रिच कर देंगे आपको, ही इज रिच, उसके बाद बट माइजर, यानी कि वह धनी है लेकिन कंजूस है, इसका सेंस ये निकलेगा, दोनों को जोड़ दिए तो। यहाँ पे देखिए दूसरा एग्जाम्पल और समझ आया है, I worked, देखिए यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक छपा है बुक में, डब्ल्यू ओ आर होना चाहिए यहाँ पे, ठीक ना, वर्कड लिखा है, तो I worked hard I failed. पहला सेंटेंस है आपका आई वर्क हार्ड, मतलब कि मैंने कठिन मेहनत किया, मतलब जो कठोर परिश्रम ज़्यादा किया, बढ़िया किया वो, ठीक ना, कठिन मेहनत किया। उसके बाद I failed, मैं असफल हो गया, मैंने मैं फेल हो गया, ठीक। तो यहाँ पे देखिए दोनों सेंटेंस अलग अलग है, इसको बट से जोड़ना है आप लोगों को। तो यहाँ पे देखिए I worked hard, I worked hard but failed, मैं मतलब कि कठिन मेहनत किया लेकिन असफल हो गया, इसका हिंदी ये होगा। तो इस तरह से आपको जोड़ना है। तो देखिए यहाँ पे नोट जो लिखा रहता है ना, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है वो आप बात समझने के लिए। कोई भी चीज़ का टॉपिक का नोट हो उसको ध्यान से पढ़ा कीजिए आप लोग, ठीक है। तो देखिए इसके नोट को भी हम लोग समझते हैं, कुछ समझाने वाली बात इसमें है। नोट में दिया गया है, दिए गए वाक्यों को जोड़ते समय वाक्यों का अध्ययन अवश्य कर लें। वाक्यों के मध्य केवल बट रख देने की प्रवृत्ति नहीं है, वाक्यों का क्रम भी बदलना पड़ सकता है। जैसे देखिए यहाँ पे दिया गया है सेंटेंस दो दिया है आपका, my friend did not help me, ठीक। एक सेंटेंस दिया गया है I was in trouble, मतलब इसका हिंदी होगा my friend did not help me का यहाँ पे मेरे मित्र ने सहायता नहीं की, ठीक है। और दूसरा सेंटेंस है आपका I was in trouble, मैं परेशानी में था, ठीक है। तो इसमें देखिए बोला गया ना सिचुएशन और उसका परिणाम दोनों आपको सही से समझना पड़ेगा तब आप लगाएंगे। तो ये जो आपका सेंटेंस जोड़ा है यहाँ पे इसको ना, my friend did not help me but I was in trouble, तो ये आप इनकरेक्ट लिखा है। क्यों लिखा है इसको समझते हैं पहले। देखिए क्योंकि यहाँ पे था कि मेरे मित्र ने सहायता नहीं की, मैं परेशानी में था। तो सिचुएशन पहले क्या बना, सिचुएशन पहले तो बनना चाहिए कि मैं परेशानी में था, बाद में तो कोई मेरा सहायता करेगा चाहे नहीं करेगा। तो इसके अनुसार ये आपको समझना पड़ेगा, ठीक। बट का जब सेंस प्रयोग करेंगे आप तो पहले सिचुएशन और उसका परिणाम को समझेंगे आप। तो यहाँ पे सिचुएशन पहले आपको सही क्या हो जाएगा, I was in trouble, मैं परेशानी में था, ठीक है। ट्रबल मतलब होता है परेशान, ठीक ना, मैं परेशानी में था, मुसीबत में था। बट, बट यहाँ पे जोड़ दिए conjunction. उसके बाद दूसरा सेंटेंस क्या है, my friend, ये भी आपका अलग सब्जेक्ट है, उससे कोई लेना देना नहीं है, बट का प्रयोग करना है केवल। तो but my friend did not help me, ठीक है। तो but did not help me ये आपका करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि and का प्रयोग, and का प्रयोग एक सी प्रकृति के शब्दों व वाक्यांशों को जोड़ने में होता है। जो एंड का हम लोग ऊपर प्रयोग पढ़े हैं तो एक सी प्रकृति रहता है उसका, शब्दों और वाक्यांश को जोड़ने के लिए होता है। जबकि but का प्रयोग विरोधी प्रकृति के शब्दों या वाक्यांशों को जोड़ने में होता है। मतलब कि विरोधी मतलब जैसे कि कोई काम है ये, जैसे यहाँ पे दिया है ना, जैसे कि यहाँ पे दिया है आपका he is rich he is miser, वह धनवान है लेकिन वह उसका विरोध काम कर रहा है क्या, कंजूस है वो। अगर उसके साथ साथ चलता तो वहाँ पे मतलब अमीर रहता। तो ये मतलब विरोधाभास का यहाँ पे संकेत हो रहा है आपके यहाँ पे, ठीक। तो आप लोग इस वीडियो में एंड और बट के conjunction को समझें ध्यान से। अगले वीडियो में हम लोग और एग्जाम्पल लाएंगे इसका जो conjunction है। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।